अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग? तो मैं बनाने जा रही हूँ चिकन BONELESS Tikka. तो चिकन BONELESS टिक्के के लिए मैंने सारी चीज़ें तो चिकन जो था वो पूरा धो के ले लिया। एक किलो तक मेरा चिकन था और इसको मैंने सारा धो के ले लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। तो सबसे पहला नमक की बारी आई है, एक चम्मच नमक डालूँगी। उस एक और थोड़ा सा मैंने और डाल दिया। उसके बाद में ये मैंने सिक्सटी फाइव जो रहता है मसाला, ये मैंने डाल दिया क्योंकि इससे कलर आता है और थोड़ा तीखा भी रहता है। और फिर च, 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 मिर्ची का जो कूट के रहता है तो वो मेरे पास थे पाउच, तो मैंने वो पाउच डाल दिया चिली फ्लेक्स का। उसके बाद में मैंने अपने जो मसाले घर के होते हैं वो डाल दी। वो भी आप आपके हिसाब से डालिए। मैं जैसे कि मैंने एक किलो लिया है तो मैंने लाल धनिया पाउडर चार से पाँच चम्मच डाली हूँ। लाल तीखा मैंने एक चम्मच डाली हूँ। कश्मीरी मैंने कलर आने के लिए दो चम्मच डाला है और लाल तीखा फिर से मैंने एक चम्मच डाला। हरा मसाला आप जितना तीखा चाहिए उतना डाल दीजिए। तो देखिए इस तरीके से। तो धनिया पाउडर डालने के बाद में मैंने ये कश्मीरी डाला, फिर लाल तीखा डाला एक एक चम्मच। फिर से मैं और डालूँगी बाद में इसके लिए। तो पहले ही मैंने आपको बता दिया। हरा मसाला भी आप चार पाँच चम्मच डाल दीजिए, क्योंकि चम्मच मैंने छोटे लिए। अगर आप बड़े चम्मच लोगे तो दो चम्मच भर के बड़ा चम्मच डाल दीजिए। अब सारी चीज़ों को हम मिक्स करके रख देंगे दो तीन घंटे के लिए। अब ये मैं बना रही हूँ चटनी। चटनी के लिए धनिया मिर्ची ली हूँ, लहसुन नहीं लेती हूँ मैं, मिर्ची ली हूँ बस। अब मैं ये सारी चीज़ें जो पीस दूँगी, मिर्ची और कोतमीर, इसमें खोबरा नहीं डालूँगी, दही डालूँगी। थोड़ा अलग कुछ तो भी मैं अलग अलग चीज़ें चाहिए होती है, तो दही में ये सारी चीज़ें मिक्स करूँगी। चटनी बहुत माशाल्लाह अच्छी बनी थी, तीखी तीखी बनी थी। तो जिनको तीखा खाना पसंद है, चटनी तो तीखी ही होना चाहिए। अगर आप पाव के साथ खा सकते हो, कोई भी चीज़ के साथ तो खा सकते हो, इस वजह से। तो माशाल्लाह से बहुत टेस्टी चटनी बनी थी। तो देखिए मिक्सर में मैंने इस तरीके से पीस लिया उसको और बाद में उसको दही में मिक्स कर दिया। अच्छा आपको चाहिए तो आप इसको मिक्सर में दही को भी डाल के पीस सकते हैं, तो और अच्छा हो जाएगा और कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए दही में मैंने ये मिक्स कर दिया पूरा का पूरा। और इसको और बाकी का जो जार में बचा था तो वो ज़ाहिर सी बात है मिर्ची का मसाला है तो दही में तो नहीं डालूँगी, तो नहीं तो ये जो अपनी चटनी है वो पानी पानी हो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी दही है तो इतनी गाढ़ी अपने को चटनी चाहिए तो मज़ा आएगा खाने के लिए। तो मैंने क्या किया मालूम है, वो जो पानी था जार का वो मैंने चिकन में डाल दिया, क्योंकि हम बाद में उसमें उसको गोश्त को अच्छे से लग जाएगा और वो गोश्त भी तीखा हो जाएगा। तो देखिए चटनी को अच्छे से मिक्स कर दिया। हल्का सा नमक डालिए, नहीं तो दही फोड़ देगा। जब आप खाने बैठते हो ना तब डालना नमक, अभी नहीं डालना।
तो देखिए सबको मिक्स करके डब्बा एयर टाइट करके मैंने मैंने रख दिया।
डब्बा एयर
अब फिर चिकन फ्राई करने का है, मगर पहले मैं देखिए ये पूरा पानी मैंने वो जो जार का था वो इसमें डाल दिया। रीज़न ये क्या है, इसको गोश्त को अच्छे से लग जाए और बहुत टेस्टी बनता है। और ताज़ा अगर आप मुर्गी का लाके बनाओगे तो और अच्छा लगता है। वैसे भी फ्रीज़र में भी रखेंगे तो भी वो ताज़ा ही रहता है माशाल्लाह से। तो देखिए इस तरीके से सबको मिक्स करके रख दिया। और ये मैंने बनाई थी बराबर चौदह जुलाई को, संडे के दिन बनाई थी शाम के वक्त। कुछ था नहीं मतलब होता है ना कि चौली की भाजी और खाना और मटन बनाया था हमने तो वो सब ख़त्म हो गया था, कुछ था नहीं तो हमने सोचा कुछ तो फ्राई हो जाए आइटम इस वजह से। तो फ्राइज़ पहले मैंने फ्राई कर दिए। बैठे बैठे होता है ना कि इंसान क्या सोचे, रोज़ रोज़ भी इंसान क्या बनाए। और मुहर्रम के महीने में चौली भाजी, खिचड़ी, यही सारी चीज़ें बनती है और कड़दन में भी चौली ही बनती है तो इस वजह से। तो फिर मैंने सोचा थोड़ा मुँह को भी टेस्ट आ जाएगा और तबीयत भी है ना बारिश में नरम गरम चलते रहती तबीयत भी है ना बारिश में नरम गरम चलते रहती है तो थोड़ा चेंज चाहिए ही। और ऐसा इस्लाम में कुछ नहीं है कि खाने को मना ही है, आप खाना जो भी आपके हिसाब से अवेलेबल है वो खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये भी मैं वो कर दूँ क्योंकि बहुत लोग सातवीं के दिन भी फातिहा देते हैं तो हमने ऑलरेडी फातिहा दे चुके हैं, वो मैंने वीडियो डाल चुकी हूँ। तो देखिए ये फ्राइज़ मैंने फ्राई कर लिए, फ्राइज़ भी फ्राई हो गए हमारे। और फ्राइज़ फ्राई होने के बाद फिर मैंने Chicken Tikka फ्राई किया। फिर Chicken Tikka फ्राई होने के बाद फिर मैंने कलेजी फ्राई की उसी में। और कलेजी को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ डाला आपने और निकाल दिया, ये याद रखना क्योंकि कलेजी जल्दी पकड़ती फ्राई हो जाती है और फिर क्या होता है उनमें फूटने लगती है, तो उसका बहुत ध्यान रखना। और जब भी फ्राई करें तो संभाल के फ्राई करना। तो इस तरीके तीन से चार बैच मैंने ये फ्राई की थी फ्राइज़ के। और खाने के लिए बहुत टेस्टी लग खाने के लिए बहुत टेस्टी लगता है ये सारी चीज़ें जब बनाते हैं तो, मगर मेहनत बहुत होती है। तो देखिए फटाफट फटाफट मैंने कर दिया। दो से तीन बेंच मैंने बना दी। दो से तीन बेंच मैंने बना दी। और थोड़ा टाइम तो लगता है और मैंने फास्ट फॉरवर्ड में नहीं भगाया है क्योंकि जस्ट अभी डाल रही हूँ, क्योंकि होता है ना कि मेरे पास है वीडियो मगर मुझे याद नहीं रहता या इंसान के पास वक्त नहीं होता, क्योंकि बिज़ी लाइफ चलती है ना, इतना काम होता है कि इंसान को टाइम ही नहीं होता है। फिर मैंने देखा अरे मेरे पास तो वीडियो है और चौदह जुलाई का है ये वीडियो, और मैंने शॉर्ट वीडियो में डाला है, लॉन्ग वीडियो में नहीं डाला, तो इस वजह से मैंने अभी ये वीडियो बना दिया। फिर मैं बोली नहीं लॉन्ग वीडियो भी मैं बनाती हूँ, मेरा वीडियो भले ही लोग देखे नहीं देखे मगर मेरा जो काम है वो तो मैं बराबर परफेक्ट करूँगी, क्योंकि मेरे काम में भले ही अभी थोड़ा टाइम ब्रेक आ गया था क्योंकि मैं बीमार थी, इस वजह से बीमार थी, फिर हॉस्पिटल में थी, फिर वापस मैं अच्छी होके आई। तो होता है कि इंसान डिप्रेशन में जाता है, परेशान होता है, कोई आपको परेशान करता है, वो चीज़ों को लेके अगर आप परेशान होते हो तो थोड़ा इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। तो देखिए बोटी माशाल्लाह से अच्छी फ्राई हो गई, अच्छी फ्राई हो गई है। और वो इसको भी ना इतना ही टाइम आप फ्राई करना जितनी इसकी ज़रूरत है, क्योंकि ये कच्चा नहीं रह जावे, क्योंकि अगर, क्योंकि हम ये उबाल वगैरह, उबाल के वगैरह नहीं लेते, बोटी को मसाला लगाया दो से तीन घंटे अगर आप उसको रखोगे तो मट, जो भी चिकन मटन आपका है वो अंदर है ना मसाला जज कर लेता है और उसका टेस्ट आपके ज़बान पे आ ही जाएगा जब आप खाओगे तो माशाल्लाह से। क्योंकि मैंने मिर्ची का भी पानी बाद में जो मसाला बनाई थी चटनी का, वो भी मैंने डाली थी, तो उससे और टेस्ट आ जाता है। तो माशाल्लाह से पीस भी बहुत अच्छे टेस्टी लग रहे थे खाने के लिए और मज़ा भी आया खाने के लिए। और दो से तीन बेंच ये भी हो गए और बहुत सारे पीस थे, ऐसा नहीं कि कम, एक किलो एक किलो से ज़्यादा था तो चिकन माशाल्लाह से इतना भरपूर हो गया, जैसा सोचा नहीं था उससे ही ज़्यादा अच्छा हो गया। तो ऐसी चीज़ें हो जाती है कभी कभी जाने अनजाने में, ऐसा सोच के नहीं कुछ बनाया था, अचानक में वो बन गई थी शाम में ये डिश। क्योंकि बारिश का सीज़न है ना, तो बारिश के मौसम में हम बाहर नहीं जाते, तो बाहर नहीं गए, कुछ काम नहीं है तो चलो घर में कुछ ना कुछ बना के खा ही लेते हैं। तो अच्छी अच्छी डिश बना के खा लेते। कभी वीडियो बना लेती हूँ, कभी वीडियो बनाने में ध्यान नहीं रहता। रीज़न है कि जल्दी जल्दी बना देते हैं ना तो बाद में याद आता है अरे वीडियो नहीं बनाया, इस वजह से। तो देखिए ये सारी चीज़ें अभी रेडी हो गई। देखिए माशाल्लाह कितने अच्छा अच्छा मैंने दो चटनी बनाई थी और नींबू भी है और सॉस के साथ भी आप सॉस के साथ भी खा सकते हैं। माशाल्लाह से देखिए चिप्स भी माशाल्लाह बहुत टेस्टी और लज़्ज़तदार बने थे। थोड़ा सा हल्का पानी में नमक डाल देना तो टेस्ट आता है। ख़त्म हो गया। वो मटन चिकन के पीस थोड़े से बचे थे। रीज़न ये कि बहुत सारा था ना तो इस वजह से। तो मेरी अच्छी अच्छी वीडियो इसी तरीके से आप लोगों के लिए आते रहेगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करते रहना। और जब आप लोग देखेंगे तभी मुझे भी मोटिवेशन आएगा कि मैं अच्छी अच्छी वीडियो डालूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियो आती रहेगी आप लोगों के लिए। Thank you, bye bye.